जय हिंद साथियों, आज हम इस वीडियो में चंद्रयान-3 से जुड़े सभी अहम सवालों के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। वीडियो को अंत तक जरूर देखना। तो चलो फिर आज की वीडियो शुरू करते। चंद्रयान-3 क्या है? चंद्रयान-3 भारत की अंतरिक्ष एजेंसी isro द्वारा चंद्रमा पर भेजे जाने वाले अंतरिक्ष यान का नाम है। हम L V M three, propulsion module, lander, rover और आर एम बी आर जैसे उपकरणों जैसे कई शब्दों से परिचित होते हैं। यह थोड़ा भ्रमित करने वाला है। ये सब क्या हैं और इनमें से किसे चंद्रयान-3 कहा जाता है? एल वी एम थ्री वह रॉकेट है जो चंद्रयान-3 को ऊपर ले जाएगा और पृथ्वी के ऊपर एक निश्चित बिंदु पर छोड़ देगा। इसके साथ ही एल वी एम थ्री का काम खत्म हो जाएगा। वहां से चंद्रयान-3 चंद्रमा की ओर यात्रा करेगा। अंतरिक्ष यान में दो भाग होते हैं, प्रणोदन और lander rover module. Propulsion module का मुख्य काम लैंडर रोवर पेलोड को चंद्रमा तक ले जाना है। आप प्रणोदन मॉड्यूल को एक ट्रक के रूप में और लैंडर रोवर पेलोड को कार्गो के रूप में सोच सकते हैं। चंद्रमा के करीब पहुंचने के बाद लैंडर रोवर पेलोड खुद को प्रोपल्शन मॉड्यूल से अलग कर लेगा और चंद्रमा पर गिर जाएगा। लैंडर में ऐसे इंजन लगे हैं जो गिरने की गति को धीमा कर देंगे, जिससे वह चंद्रमा पर क्रैश लैंडिंग करने के बजाय धीरे से नीचे उतरेगा। रोवर पहियों वाला एक छोटा ट्रॉली जैसा उपकरण है। एक बार जब लैंडर चंद्रमा पर उतरेगा तो रोवर लैंडर के पेट से बाहर निकल जाएगा और चंद्रमा की सतह पर रेंगेगा। लैंडर और रोवर दोनों के पास प्रयोगों के लिए उपकरण हैं, जैसे कि चंद्रमा की मिट्टी का विश्लेषण करना, यह जांचना कि चंद्रमा की सतह कैसे गर्मी का संचालन करती है और भूकंप की लहरें चंद्रमा की सतह से कैसे गुजरती हैं। भारत के अंतरिक्ष सपनों के लिए क्यों महत्वपूर्ण है चंद्रयान-3? चंद्रयान 1 और 2 की तरह चंद्रयान-3 को चंद्रमा तक पहुंचने में एक महीना क्यों लगता है, जबकि 50 साल पहले संयुक्त राज्य अमेरिका का अपोलो अंतरिक्ष यान 4 दिनों में चंद्रमा पर पहुंच गया था? हम चंद्रमा पर सीधे रॉकेट भी दाग सकते हैं। बस रॉकेट बेहद बड़ा होना होगा। 384,400 किमी की दूरी तय करने के लिए रॉकेट को भारी मात्रा में ईंधन ले जाना होगा। ईंधन रॉकेट के वजन को बढ़ाता है, इसलिए इसे और अधिक शक्तिशाली बनाने की आवश्यकता होगी। 1969 में अपोलो 11 को चंद्रमा पर ले जाने वाला सैटर्न वी रॉकेट 363 फीट लंबा था। एल वी एम थ्री 142 फीट लंबा है। बड़े रॉकेट बहुत महंगे होते हैं। इसके अलावा कोई तात्कालिकता नहीं है। चंद्रयान-3 को चंद्रमा तक तेजी से पहुंचने की कोई आवश्यकता नहीं है। इसीलिए यह एक ऐसा मार्ग अपनाता है जो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण का उपयोग करके स्वयं को चंद्रमा की ओर ले जाता है। चंद्रयान-3 चंद्रमा पर पहुंचने से पहले कई बार पृथ्वी का चक्कर लगाता है और फिर लैंडर के प्रणोदन मॉड्यूल से अलग होने और चंद्रमा की सतह पर उतरने से पहले कई बार चंद्रमा का चक्कर लगाता है। यह अनोखा मार्ग क्यों?
केपलर के ग्रहों की गति के दूसरे नियम में कहा गया है कि किसी ग्रह और उसके उपग्रह को जोड़ने वाली काल्पनिक रेखा समय के समान अंतराल में समान क्षेत्रों में घूमती है। इसका मतलब यह है कि अंडाकार कक्षा में चलते हुए उपग्रह ग्रह के करीब आते ही तेजी से यात्रा करता है और दूर जाने पर धीमा हो जाता है। नियम का यह भी अर्थ है कि कोई वस्तु जितनी दूर से ग्रह के पास आती है, ग्रह के करीब आते ही उसका वेग उतना ही अधिक हो जाता है। हम इस संपत्ति का उपयोग चंद्रयान-3 को चंद्रमा की ओर रवाना करने के लिए पर्याप्त वेग प्राप्त करने के लिए करना चाहते हैं। इसलिए एल वी एम थ्री को पृथ्वी के ऊपर स्थापित करने के बाद चंद्रयान-3 एक अंडाकार कक्षा में अपने आप ही पृथ्वी का चक्कर लगाना शुरू कर देगा। जब यह सबसे दूर बिंदु पर पहुंच जाएगा तो ज़मीन पर मौजूद इंजीनियर इसकी दिशा को थोड़ा बदलने के लिए इसे थोड़ा धक्का देंगे ताकि इसका अगला लूप पहले से बड़ा हो। इसलिए जब अंतरिक्ष यान अपने दूसरे लूप पर पृथ्वी के पास आएगा तो वह उच्च वेग प्राप्त कर लेगा। फिर जब यह सबसे दूर बिंदु, जिसे अपोगी कहा जाता है, पर पहुंचेगा तो इंजीनियर एक बार फिर दिशा को थोड़ा बदल देंगे ताकि तीसरे लूप पर अंतरिक्ष यान और भी अधिक वेग प्राप्त कर ले। ऐसे फाइव सिक्स लूप पूरे करने पर अंतरिक्ष यान चंद्रमा की ओर जाने के लिए पर्याप्त वेग प्राप्त कर लेगा। एक बार जब यह चंद्रमा पर पहुंच जाएगा तो इसका उलटा होगा। लूप दर लूप अंतरिक्ष यान चंद्रमा के करीब पहुंचेगा। जब यह चंद्रमा की सतह से लगभग 100 किमी दूर होगा तो लैंडर खुद को अलग कर लेगा और चंद्रमा पर उतरना शुरू कर देगा। जाने का रास्ता चंद्रमा तक चंद्रयान-3 का दिलचस्प रास्ता लैंडर चंद्रमा पर कैसे उतरता है? लैंडर वास्तव में चंद्रमा पर गिरता है, लेकिन इसमें चार थ्रस्टर्स या इंजन हैं जो इसे ऊपर की ओर जोर देंगे और इसके उतरने की गति को धीमा कर देंगे। यह गणना की गई है कि टचडाउन से ठीक पहले यह टू मीटर प्रति सेकंड की गति से यात्रा करेगा। हमने क्यूरियोसिटी और परसीवरेंस जैसे मंगल ग्रह पर भेजे गए अंतरिक्ष यान को धीरे धीरे पैराशूट से नीचे उतरते देखा है, लेकिन हमारे चंद्र अभियानों में कोई पैराशूट नहीं है। क्या नीचे उतरना धीमा करने के लिए इंजन का उपयोग करने की तुलना में पैराशूटिंग करना अधिक सरल और सस्ता नहीं है? ऐसा इसलिए है क्योंकि मंगल पर वायुमंडल है, जबकि चंद्रमा पर नहीं है। हाँ, मंगल ग्रह का वातावरण पतला है। औसत वायुमंडलीय दबाव पृथ्वी का लगभग वन प्रतिशत है, लेकिन फिर भी एक वातावरण है जो वैसे कार्बन डाइऑक्साइड से बना है। आपको पैराशूट के नीचे कुछ हवा डालने की जरूरत है, जिसे ड्रैग कहा जाता है। मंगल के पास कुछ है, चंद्रमा के पास कुछ नहीं है। लैंडर के चंद्रमा की सतह पर उतरने के बाद क्या होता है? लैंडर के सॉफ्ट लैंडिंग के बाद यह सुनिश्चित किया जाएगा कि सब कुछ ठीक है। फिर आलंकारिक रूप से कहें तो लैंडर के नीचे एक प्रकार का जाल दरवाज़ा खुल जाएगा और गाइड रेल उसमें से निकल जाएंगे। रोवर चंद्रमा की सतह पर पटरियों से उतरेगा। रोवर क्या है और यह क्या करता है?
पहियों से सुसज्जित रोवर चंद्रमा की सतह पर कॉकरोच की तरह रेंगेगा, मिट्टी उठाएगा और प्रयोग करेगा। तापीय चालकता की जांच करने के लिए सतह से एक फुट नीचे एक जांच करेगा। लैंडर पर लगे उपकरण भी प्रयोग करेंगे। मूलतः ये उपकरण चंद्रमा के बारे में अधिक जानने के लिए उसकी जांच करते हैं। क्या लैंडर और रोवर धरती पर लौटेंगे? नहीं, प्रणोदन मॉड्यूल, लैंडर, रोवर सभी हमेशा के लिए वहीं हैं, जब तक कि किसी दिन कोई अंतरिक्ष यात्री चंद्रमा पर नहीं उतरता और उन्हें स्मृति चिन्ह के रूप में वापस लाने का फैसला नहीं करता। लैंडर और रोवर प्रयोग और विश्लेषण करते हैं। हम पृथ्वी पर जानकारी कैसे प्राप्त करते हैं? वे डेटा को डिजिटाइज करते हैं और इसे विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में प्रोपल्शन मॉड्यूल पर एक रिसीवर तक पहुंचाते हैं, जो अभी भी चंद्रमा पर घूम रहा है। बैकअप के लिए हमारे पास अभी भी पिछले चंद्रमा मिशन चंद्रयान 2 का ऑन ऑर्बिटर मॉड्यूल है, जिसमें एक रिसीवर भी है। प्रोपल्शन मॉड्यूल या ऑन ऑर्बिटर डेटा को पृथ्वी तक पहुंचाएगा। क्या सूचना भेजने का तरीका, जैसे रेडियो स्टेशन प्रसारित करते हैं, एक चल रही टिप्पणी है? नहीं, प्रसारण ऑडियो तरंगों के माध्यम से किया जाता है, जिसे प्रसारित करने के लिए एक माध्यम, वायु, की आवश्यकता होती है। अंतरिक्ष के माध्यम से ऐसा सिग्नल विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में भेजे जाते हैं, जैसे रेडियो तरंगें या माइक्रोवेव, जो ऊर्जा की प्रगति हैं। उन्हें यात्रा करने के लिए किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं है। कैसे कब तक काम करेंगे लैंडर और रोवर? लैंडर और रोवर पृथ्वी के 14 दिनों तक जीवित रहेंगे, जो एक चंद्र दिवस के बराबर है। जब चंद्रमा अपनी धुरी पर एक पूरा चक्कर लगाता है तो पृथ्वी 29.5 दिन पूरे कर लेती है। एक चांद का दिन पृथ्वी के लगभग 14 दिनों के बराबर होता है, जैसे कि एक चांद की रात। चूंकि लैंडर और रोवर को बिजली प्रदान करने वाले सौर पैनलों को सूर्य के प्रकाश की आवश्यकता होती है, वे एक चंद्र दिवस यानी पृथ्वी के 14 दिनों तक जीवित रहेंगे। चंद्रयान 3 मिशन की लागत क्या है? चंद्रयान 3 पर करीब 615 करोड़ रुपए की लागत आने का अनुमान है। चंद्रयान 3 का क्या महत्व है? चांद पर जाएं ही क्यों? अमेरिकी अपोलो मिशन के बाद दशकों तक मानव जाति ने चंद्रमा को नजरअंदाज किया, लेकिन अब चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुवीय क्षेत्र में बर्फ की मौजूदगी निर्णायक रूप से स्थापित हो जाने के बाद इसमें नए सिरे से दिलचस्पी बढ़ी है। बर्फ का अर्थ है पानी। पानी को हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में विभाजित किया जा सकता है। ये दोनों रॉकेट ईंधन हैं। इसका मतलब है भविष्य में अन्य अंतरिक्ष अभियानों के लिए चंद्रमा पर रॉकेट बनाए जा सकते हैं और स्थानीय रूप से उत्पादित ईंधन द्वारा संचालित किए जा सकते हैं। कम गुरुत्वाकर्षण के कारण चंद्रमा से गहरे अंतरिक्ष मिशन लॉन्च करना आसान और सस्ता है, लेकिन अगर आपको पृथ्वी से चंद्रमा तक रॉकेट ईंधन ले जाना है तो यह आर्थिक रूप से संभव नहीं होगा। आज के लिए बस इतना ही था। मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और भारत के चंद्रयान 3 की सफलता के लिए कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर लिखें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।